हेलो एवरीवन, आज मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे चर्चा करने वाली हूँ। अगर आप इस वीडियो में आ गए हैं तो बस बने रहिए, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल श्योर कर दूँगी कि ये क्रीम लेना है या नहीं और ये सच में कैसा वर्क करती है, इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, एलर्जीज़ और किस स्किन टाइप के लिए बेस्ट है। फिर मैं ये भी बताऊँगी कि इसे यूज़ कैसे करना है और किस टाइम इसे यूज़ करना है। और ये स्किन की झाइयों पे वर्क करता है, ये पिगमेंटेशन पे, ये डीप पिगमेंटेशन पे वर्क करता है या नहीं, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। एंड गाइज, ये वीडियो स्पेशल इसलिए भी होने वाली है क्योंकि इससे पहले मैंने मेडिसिलिक ऑइंटमेंट क्रीम का रिव्यू किया था और उसमें बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि ma'am Kozicare skin lightening cream का रिव्यू शेयर करिए। तो थोड़ा टाइम इसलिए लग गया गाइज क्योंकि मैं किसी भी प्रोडक्ट को पहले अपने स्किन पे यूज़ करती हूँ और उसके बाद मैं आप लोग के साथ उसका रिव्यू शेयर करती हूँ। तो दो तीन महीने से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ और उसके बाद मैंने इसे का रिव्यू शेयर किया है आप लोगों के साथ। और सिर्फ मैं ही नहीं, मेरे घर की एक और मेरी बहन है, उनके ऊपर भी मैंने इसे सजेस्ट करके और यूज़ करवाया ताकि मुझे डिफरेंट डिफरेंट स्किन टाइप्स का पता चल सके। Kozicare skin lightening cream इस पे फ्रंट पे मेंशन मिल जाता है। Kojic acid plus arbutin and glutathione इसका मेन इंग्रेडिएंट है, जिसे की इंग्रेडिएंट कह सकते हैं, क्योंकि यही तीन की इंग्रेडिएंट की वजह से ये क्रीम जो है इफ़ेक्ट करती है हमारी स्किन के लिए, इफ़ेक्टिव तरीके से ये वर्क करती है। तो यहाँ पर इसके कुछ क्लेम्स हैं। ग्लोइंग यूथफुल स्किन देती है, सनस्क्रीन प्रोटेक्शन के साथ आती है, रिमूव स्पॉट्स को रिमूव करती है एंड मॉइस्चराइज करती है स्किन को, ऑल स्किन हाइपर पिगमेंटेशन को ख़त्म करती है। तो हम वीडियो में जानेंगे कि कैसा ये वर्क कर रही है, सच में इसके क्लेम्स वर्क करते हैं या नहीं। अभी तो फिलहाल इसकी पैकेजिंग देख लेते हैं। इसकी सेल्फ लाइफ टू इयर्स की है और इसकी प्राइस जो है वन सेवेंटी रुपीज़ है, पंद्रह ग्राम की क्वांटिटी मिलती है। तो वन सेवेंटी रुपीज़ के हिसाब से थोड़ा मुझे महंगा लग रहा है क्योंकि पंद्रह ग्राम बहुत ही कम होता है। यहाँ पे इसके फिर से इंग्रेडिएंट मेंशन किया हुआ है कि लाइट लिक्विड पैराफिन मिलाया गया है, वाइट सॉफ्ट पैराफिन मिलाया गया है, मालबेरी एक्सट्रैक्ट एंड। तो यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके इसके इंग्रेडिएंट भी पढ़ सकते हैं और मैंने थोड़ा वीडियो को स्लो भी किया है ताकि आप अच्छे से इसकी चीज़ों को पढ़ सकें। यूवी रेस के साथ आती है ये, फॉर एक्सटर्नल यूज़ ओनली, और उसके साथ कॉशंस दिए गए हैं, how to use दिया गया है, डायरेक्शन तो इसमें दिया गया है for best result apply to is daily और as directed by the physician, यानी कि आपको फिजिशियन ने आपको कैसे डायरेक्ट किया है वैसे यूज़ करना है, और नहीं तो अगर इसके हिसाब से देखा जाए तो एक दिन में आपको दो बार यूज़ करना है। अब इसकी बैक फ्रंट सब आप पैकेजिंग देख चुके हैं। अब इसकी ट्यूब देख लीजिए। तो ये इसकी ट्यूब है जिसको कि मैंने थोड़ा यूज़ भी कर लिया है।
क्योंकि आ, मुझे लगता है मैंने दो या तीन पैकेट इसके यूज़ किए हैं तब जाके मुझे दो महीने का एक्सपीरियंस मिला है। क्योंकि पंद्रह ग्राम एक पर्सन के लिए बहुत ही कम होता है और बहुत ही कम क्वांटिटी होती है पंद्रह ग्राम तो इसलिए। और कोजी केयर यहाँ पे मेंशन मिल जाता है स्किन लाइटनिंग वही चीज़ें जो फ्रंट में आपको पढ़ के दिखाया मैंने बॉक्स के वही चीज़ यहाँ पे भी आपको चीज़ें मिल जाती हैं मेंशन की हुई। एंड इसमें मैं आपको ये भी बताऊँगी कि इसमें ना दो प्रोडक्ट डुप्लीकेट भी आता है। मतलब आप पहचान नहीं पाओगे बट उसको कैसे पहचानना है ये भी मैं बता रही हूँ अभी आपको। फ़िलहाल यहाँ पर आप देख लीजिए फ्रंट बैक सारी चीज़ें। अब बात कर लेते हैं कि ये क्रीम जो है कैसा वर्क करती है, किस स्किन टाइप के लिए अच्छी है। तो सबसे पहले मैं बता दूँ, चार स्किन टाइप्स होते हैं इंडिया में dry skin, oily skin, combination and उसके साथ साथ सेंसिटिव स्किन। नॉर्मल स्किन की तो बात ही नहीं कर सकते क्योंकि वो तो नॉर्मल ही होती है। तो ड्राई स्किन जो है उसके लिए तो ये बहुत ही अच्छी है क्योंकि ये मॉइस्चराइजिंग इफ़ेक्ट के साथ आती है। एंड ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज करती है, स्किन के साथ एब्जॉर्ब हो जाती है। ऑयली स्किन वाले भी इसे यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये एक बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग नहीं है क्रीम, तो ऑयली स्किन वालों के लिए भी अच्छा वर्क करेगी। थोड़ी कम क्वांटिटी आप लीजिएगा अपने स्किन के अकॉर्डिंग। एंड अगर सेंसिटिव स्किन की बात की जाए तो गाइज़ मैं तो आपको बिल्कुल सजेस्ट करूँगी कि आप पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा इस क्रीम को यूज़ करने से पहले, क्योंकि सेंसिटिव स्किन किस प्रोडक्ट के साथ सेंसेशन हो सकता है ये कोई नहीं जानता है। यहाँ पर आप इसका टेक्सचर देख सकते हो गाइज़। टेक्सचर मैं अभी आपको दिखा सकती हूँ, क्रीमी वाइट कलर का टेक्सचर आता है और थोड़ा रनी टाइप का इसका कंसिस्टेंसी है। अभी मैं हैंड पे लेके दिखा देती हूँ, तो अभी आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से स्किन में मेल्ट हो जाती है। एंड अगर इसके फ्रेगरेंस की बात की जाए तो इसमें परफ्यूम मिलाया गया है, तो इस वजह से इसका फ्रेगरेंस जो है वो बहुत ही ज़्यादा मेडिकेटेड तो नहीं लगता है, मतलब दवा जैसा तो नहीं महकता है, लेकिन हाँ इसकी खुशबू अच्छी है। मतलब अगर आप स्किन पे लगा रहे हो तो आपको ज़्यादा मतलब इसकी खुशबू से प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि मैं भी उन लोगों में से हूँ जिसे बहुत ही ज़्यादा दवा जैसा महकने वाला कोई भी क्रीम पसंद नहीं होता है और बहुत ही ज़्यादा खुशबू देने वाला भी। तो लाइट खुशबू है और अच्छी लगती है स्किन पे लगाने के बाद, अच्छी खुशबू आती है। और अब बात कर लेते हैं इसके क्लेम्स की, तो ग्लोइंग यूथफुल स्किन देती है, बिल्कुल हाँ देती है। सेकंड क्लेम इसका है कि ये सनस्क्रीन प्रोटेक्शन के साथ आती है, तो मैं तो नहीं कहूँगी कि शायद ये आती है। रिमूव स्पॉट्स करती है, यानी कि आपके स्पॉट्स को ख़त्म करती है, तो हाँ थोड़ा बहुत ख़त्म करती है, अचानक से नहीं ख़त्म कर देती है। और गाइज़ वैसे भी कोई भी क्रीम तुरंत वर्क नहीं करती है स्किन के ऊपर, फटाफट मैजिकल वर्क नहीं करती है, तो इस वजह से। और इसका तीसरा क्लेम जो है वो है कि मॉइस्चराइज स्किन को करती है, हाँ करती है। ऑल टाइप हाइपर पिगमेंटेशन पे वर्क करती है, तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी स्किन पे पिगमेंटेशन हो गया है, झाइयाँ हो गई हैं, स्पॉट्स हो गए हैं, तो उनको ये ख़त्म कर देती है, यानी कि लाइट करके धीरे धीरे करके ख़त्म करती है। ऐसा नहीं है कि जादू कर देती है कि फटाफट आपने लगाया रातों रात मैजिक हो जाएगा।
हाँ, एक से दो महीने जब आप इसे यूज़ करते हो तो हल्की हल्की करके धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है। एंड अगर इसके यूज़ करने का तरीका मैं अपने तरीके से बताऊँ तो गाइज़ अगर आप चाहें तो पूरे स्किन पे इसे यूज़ कर सकते हैं और अगर चाहें तो आपके जहाँ पे स्पॉट्स हैं, जहाँ पे आप किसी हाइपर पिगमेंटेशन को ख़त्म करना चाहते हैं, वहाँ पे आप इसे लगाइए। और अगर चाहें आप तो पूरे फेस पे भी लगा सकते हैं, बट उससे पहले पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप की कोई भी क्रीम यूज़ करने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर करना चाहिए। और अगर मैं अपनी एक्सपीरियंस की बात करूँ तो मैं दो महीने से यूज़ कर रही हूँ और मेरी स्किन पे कोई एक्स्ट्रा प्रॉब्लम है नहीं, तो आ, मुझे उतना कुछ पता नहीं चला। बट हाँ, अगर ब्राइटर स्किन की बात की जाए कि फेयर स्किन को कितना करती है तो one to two tone brighter करती है। और गाइस कोई भी cream one to two tone he brighter करती है, तो क्लियर कर देती है स्किन को, मतलब दाग धब्बों को ख़त्म कर देती है। और इसका फॉर्मूला मुझे अच्छा लगा। रात के टाइम में इसे यूज़ कर सकते हो। दिन में सूरज में अगर अब सूर्य की किरणों में आप निकल रहे हो धूप के टाइम तो आप इसे अवॉइड करिए, क्योंकि सन प्रोटेक्शन के साथ आती है या नहीं और मेडिकेटेड है तो मुझे लगता है कि नहीं यूज़ करना चाहिए। हाँ, अगर आप घर में रहते हो फिर आप इसे दिन में भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसके ओरिजिनल और डुप्लीकेट पे जो सवाल उठते हैं उसको भी मैं क्लियर कर देती हूँ। गाइज इसमें डुप्लीकेट प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा आने लगा है, तो आपको ऑनलाइन इसे परचेज बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि ऑनलाइन ये बहुत ही ज़्यादा डुप्लीकेट आता है। वो क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा पानी जैसा लिक्विड सीरम टाइप का रहता है, ट्यूब में से बह जाता है। तो आपको ऑनलाइन नहीं परचेस करना है, आपको मेडिकल शॉप से परचेस करना है और वहाँ पे भी इसकी पैकेजिंग को खोल करके देख लेना है। ये मेरी मेरे वीवर्स के लिए एक स्पेशल राय थी जो कोई नहीं बताता है, बट मैंने इसलिए बता दिया ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो। तो गाइज़ आपका फ़र्ज़ क्या बनता है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगर मेरे सजेशन की बात रही तो भाई मैं तो अपने स्किन पे यूज़ की हूँ, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है, बट आपको ये यूज़ करना है कि नहीं ये मैं आपको रिकमेंड नहीं कर सकती हूँ। आप वीडियो देख चुके हो और आप खुद से डिसाइड कर सकते हो, खुद समझदार हो कि आपको ये यूज़ करना है या नहीं। तो आ, मैंने क्योंकि मैंने वीडियो में सारी चीज़ें बता दी हैं, अब अगर कुछ चीज़ें रह भी गई हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो उस पर भी बना दूंगी और रिप्लाई भी कर दूंगी। तो आपको क्या करना है, अगर आप पहले से यूज़ कर रहे हो तो अपना रिव्यू जो है शेयर करिएगा कि आपका एक्सपीरियंस क्या है इस क्रीम को लेकर के, और अगर आप यूज़ करने वाले हैं तो करने के बाद हमें बताइएगा कि कैसा ये यूज़ यूज़फुल है या नहीं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। मेडिसिलिक ऑइंटमेंट क्रीम जो इसके ही टक्कर की है, बहुत ही अच्छी है, उसका भी रिव्यू मैंने किया है, तो I card में बटन में मतलब दे दूंगी आपको उसका भी लिंक और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी, फिर आप दोनों को देख के डिसाइड कर लीजिए।